Hello everyone, welcome to bestech YouTube channel. आज हम बात करेंगे कि कैसे हम अपने WPS Office में अगर कोई डाटा है तो उसमें duplicate एंट्री कैसे चेक कर सकते हैं और उसके साथ साथ उसको कैसे रिमूव भी कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, जितना भी टेबल या डाटा है उसको सिंपली सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ से डाटा में जाकर मैनेज duplicates में जाकर यहाँ पर highlight duplicates पे क्लिक कर देना है। अगर हमारे डाटा में अगर कोई highlight मतलब duplicate होगा तो वो इस कलर से highlight हो जाएगा। आप और भी कोई भी कलर यूज़ कर सकते हो, जैसे कि मैंने ब्लू कर लिया है तो मैं यहाँ पर कंफर्म पे क्लिक कर देता हूँ। तो ये देख सकते हैं आप कि सात और आठ नंबर की यहाँ पर duplicate एंट्री है। तो अब मैं क्या करूँगा, अब अगर मुझे इस डाटा में से बल्क में मतलब अगर डाटा होता तो हम इसे ढूंढना मुश्किल होता, बट इसलिए इसमें मैनेज करना आसान है duplicate entries. अब क्या करना है हमें, अगर हमें इन्हें रिमूव करना है तो सिंपली डाटा को सिलेक्ट करके यहाँ पर highlight में जाकर duplicates में जाकर रिमूव duplicate का ऑप्शन आता है, इस पर सिंपली क्लिक कर देना है। तो यहाँ ये पूरे सेल में से जितना भी duplicate डाटा होगा उसे सिंपली रिमूव कर देगा। तो हमें यहाँ पर सिंपली बटन पर क्लिक कर देना है, ओके, और ये इसने दो duplicate एंट्री रिमूव कर दी है और ओके पर क्लिक कर देना है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। आप आपको समझ आ ही गया होगा कि आप कैसे WPS Office में अपना duplicate एंट्री ढूंढ भी सकते हो ईजिली और कैसे रिमूव भी कर सकते हो। तो और भी ऐसी वीडियोस के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें।